नमस्कार किसान भाईयों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारी चैनल इलबठिल में आज हम बात करेंगे कि हमारे कमपनियां अचानक से CIDI इंजिन पर क्यों आई है क्यों ट्रेक्टर कमपनियों ने CIDI इंजिन इंट्रेड्यूस करना स्टार्ड कर दिया है और धीरे धीरे करके सभी कमपनियां अपने ट्रेक्टर को CIDI के तरफ कनवर्ट करती जा रही है क्या कारण रहा कि अचानक से ये इंजिन हमारे यहां पर आने लग गए इनके एड़ोटाइसमेंट होने लग गए इनकी बढ़ाई होने लग गए इनकी खासियत बताने लग गए तो ऐसे क्या कारण रहे जिस कारण से ये सब चीजे हुई है आज हम उसका रिजन जानेंगे कि CIDI इंजिन क्यों आया हमारे ट्रेक्टरों में क्या कारण रहा इसके क्या फायदे है और क्या नुकसान है तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये सब प्रक्रिया स्टार्ड होती है हमारी भारत सरकार के तरफ से कैसे स्टार्ड होती है भारत सरकार ने भारत के स्टेज को डिजाइड किया है मतigo भारत stage एक होता है जिस पर यह बता जाता है कि इस engine के अंदर इतने प्रतीशवत कार्वन निकलना चीए इतने प्रतीशवत कार्वन डायॉकसईड निकलनी चीए इतने प्रतीशवत nitrogen का combination निकलने चीए मतलब उसमें पूरा एक standard होता है कि इस-इस मात्रा में अगर आपके इंजन जो है वो प्रेदूशन करते हैं तो ये भारत स्टेज के इस कैटेगरी को बिलाउंग करते हैं इसकी प्रक्रिया स्टार्ड की गई थी सन 2000 से 2000 में पहली वार भारत स्टेज आया था आप थोड़ा सा सांती से वेटे रहें क्योंकि ये बहुत ग्यान वाली बाते हैं तो आपको लग रहा होगा कि ये ग्यान इनके पास कहां से आ गया तो मैं आपको पूरा डाटा बताऊंगा जिससे कि आप थोड़ा आसानी से इसे समझ सकेंगे और उसी के साथ वीडियो के नीचे आप कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको समझ में आया है या नहीं क्योंकि ये चीज़े हैं जो कि हमारे किसानी वाले लोगों के पास ज़्यादा तर नहीं पहुँच पाती है और हम चाह रहे हैं कि किसानी करने वाले लोग भी एजुकेट हो ताकि वो सहर के लोगों को बरावर जवाब दे सके तो इसलिए हमने ये प्लान बनाया है कि हम आपको बताएंगे कि ये CIDA इंजन हमारे ट्रेक्टरों में क्यों आया जिसको आप अच्छे से किसी को भी जवाब दे सको तो भारती स्टेज फर्स्ट आई थी सन दोहजार में फिर दोहजार पांच में भारती स्टेज सेकेंड आया 2010 में भारती स्टेज थर्ड आया 2017 में भारती स्टेज फोर्थ आया और 2020 में डारेक्ट भारत स्टेज 6 आई, 5th को उचका दिया, मतलब 5th जो स्टेज थी उसको लेते ही नहीं, डारेक्ट 6 कर दिया, यह जो है भारत स्टेज यह इंजन्स की केटिगरी है, मतलब प्रदूसर्ण करने की छमता को बताना है कि इतने प्रतीसत आपका जो इंजन है वो यह प्रदूस करेगा, तो हमारे लिए सुटेवल रहेगा, इतने प्रतीसत यह प्रदूस करेगा, तो हमारे इस स्टेंडर्ड को फॉलू करेगा, और यह कंपल सरी अब कर दिया गया है हमारे टेक्टरों के उपर, इसलिए सभी कंपनिया धीरे-धीरे करके, CIDI के आया है, वो बहुत लंबा है, उसमें यह कहा गया है कि 68% प्रतीसत नॉक्स का एमिजन कम होना चाहिए, NOX होती है, जो कि हमारे इंजन के थू निकलती है, और 25% पेट्रोल के अंदर नॉक्स का एमिजन कम होना चाहिए, इन चीजों को हमारे D.I. इंजन फॉलू नहीं कर प पाता, इस कारेंट से C.I.D.I. के उबर कमपनियों को मजबूरी में जाना पड़ा, अब जैसे ही मजबूरी में गई, तो उन्होंने बढ़ाई करना चालू किया कि यह 25% more power introduce करता है, low vibration रखता है, और इसमें fuel economy आपके हिसाब से control होती है, यह बात मैंने भी अपनी वीडिय आज से ठीक 11 महिने पहले हमने वीडियो बनाई थी, जिसमें यह वाते हमने बताई, लेकिन उसके साथ हमने कौन्स क्या बताए, कि इसका price महंगा है, इसको चलाना जटिल है, क्योंकि यह issue unit से control होता है, इसके साथ जो spared लगेंगे, बहो costly रहेंगे, तो यह चीजे हमने आप पर प्रदूसर्ण जो है दिन पर दिन बढ़ता चला जा रहा है, जिसे control करने के लिए government ने ये कदम उठाए है, चलिए अब हम बात करते हैं कि कैसे इसके अंदर आपको अच्छे से fuel conversion होगा, और economy जो है देखा जाये तो बैसे कोई ज़्यादा change नहीं हो रही, company ने तो कहा कि 25% more power मिलती है, लेकिन हमने CIDI engine को drive किया है, हमने हमारे यहाँ पर fuel capacity देखी है, हमने यहाँ पर उन्हें चला करके देखा है, तो कोई बिसेश फरक नहीं है, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल CIDI engine आपने लिया है, तो आपका एक देड़ लिटर डीजल जो है वो बच रहा है औ उससे जादा तो इसकी costing पड़ जाती है, लेकिन इसके अंदर कुछ चीजे हैं जो कि समझने लाइक है, समझने लाइक यह है कि जो common rail होती है, इसके अंदर जो pressure maintain किया जाता है, उस pressure में और हमारे direct injection pressure में काफी फर्क है, फर्क ऐसा है कि जो हमारा pressure DI engine के अंदर आता है, जो क पिश्टन के पास हम जो spray करते हैं, उसकी power को हम देखते हैं, तो वहाँ पर हम करीब 200 से 200 बार के करीब में pressure पर पहुच पाते थे, जिस कारण से हमारा जो fuel है, वो सही तरीके से हवा से mix नहीं होता था, इस कारण से वो amazon जो है मतलब हमारे भारत के जो standard है, उसे follow नहीं करता था, लेकिन नए CI-DI engine में क्या हुआ है, कि जो pressure लगाया गया है, मतलब जिसमें common rail लगाई जाती है, वो बहुत मजबूत material की बनी होती है, और उसके अंदर जो pressure maintain किया जाता है, वो करीब 300 बार से उपर किया जाता है, मतलब जहां से यह खतम हो जाते है, इस कारण से उसके atomization जो होता है, मतलब जो air और fuel का जो mix up होता है, वो जादा होता है, इस कारण से उसमें producer जो है, वो कम निकलता है, लेकिन कहां पर हमें नुक्सान हो रहा है, जहां process इसकी देखी जाया, तो इसकी जो process है, वो जटिल होने की वज़े से, इसकी अंदर हमारे को economy में improvement नहीं आ है, first इसके अंदर turbo लगा है, अभी हम देख रहे हैं, सभी tractor लगवग turbo के साथ ही आ रहा है, CIDI 50 range से उपर, दूसरा इसमें हमने देखा, जो common rail बनाई गई है, उसका जो pressure है, अभी तक ये जो tractor industry है, वो car industry के pressure पर अभी तक नहीं पहुची है, car industry का pressure इतना जादा high कर चुके हैं, वो कि उन्होंने अगर turbo नहीं भी लगाया, तब भी उनके काम हो जाते हैं, हमारे में turbo इसलिए लगा रहा है, ताकि वो pressure को regulator के through maintain कर सके, ये एक difference अभी चल रहा है, इसलिए कहीं ना कहीं हमारे CIDI engine जो है, वो effective result अभी किसानों को नहीं दे रहे हैं, मैंने ये वीडिय क्यों बनाए, क्योंकि इससे पहले जो वीडियो है, वो data के उपर बना हुआ था, मतलब जिसमें इन्होंने कहा था कि हमारा 25% more torque देगा, 25% more power देगा, इसमें vibration कम आएंगे, fuel के mode आएंगे, आपको economy में चलाना हो, economy में, अगर standard में, standard में, power में चलाना हो, power में, ऐसा करके हम हम बहुत सारे design तयार करके रखेंगे, तो किसानों को जो है, थोड़ा सा लुभा कर, हम बड़े pricing में अगर tractor देंगे, तो भी वो खरीद लेगा, लेकिन जैसे ही किसान ने खरीदा, तो कहीं न कहीं उसे समस्यां दिखने लगी, मतलब कैसे दिख रही है, कि power delivery के time पे इसमे lagging आ रही है, lagging मतलब कभी-कभी ऐसा लगता है, कि हम जो regulator को pressure दे रहे हैं, और हम जो ताकत चाह रहे हैं, वो ताकत आती है, लेकिन थोड़ा सा समय लेने के बाद आती है, ये क्यों हो रहा है, क्योंकि ECU unit जो है, इसके अंदर electric control unit जो है, वो उतना अच्छा तरीके से अभ कि मैं बात कर रहा हूँ, किसी particular का नाम नहीं ले रहा हूँ, और ये इसी लिए चल रहा है, क्योंकि government ने ये सब standard अब हमारे टेक्टर इंडस्ट्री के उपर भी लागू कर दिये हैं, हलाकि टेक्टर इंडस्ट्री से पहले ही समझदार थी, उन्होंने October से पहले ही अपने CIDI engine launch कर दिये, ताकि किसानों के बीच में उसकी गलती जो भी हो से सुधारा जा सके, और तुरंत इंप्रूब करके नहे टेक्टर लाए जा सके, इसी लिए हमारी कंपनियों के साथ जो है CIDI engine आना सुरू हो गए हैं, अब मैं आपको वता रहा हूँ कि ये सब जो जानकार अब आप भी comment section में मुझे बताएं कि CIDI engine और normal engine अगर आपने चलाया है, तो आपको क्या improvement दिखाई दिया, अगर वो improvement आप नीचे comment में डालते हैं, तो हम सबसे पहले work उसी काम पर करेंगे, ताकि आने वाले समय में हम नए engine की update किसानों को आसानी से दे सकें, और कौन सी company ने सबसे बहतर काम किया है CIDI engine में, वो भी आप comment में बताएं, ताकि हम उस company के particular उस tractor के engine के उपर focus करके वीडियो बना सकें, जिससे कि हमारे किसान सही निर्णाय और सही tractor ले सकें, बाकी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद